कि माइक लो माता जी नजदी काओ कहां से आई है केरल से है केरल से है ओ यहां माइक से जो भी बोलना माइक से तो आपको रोज देख थे पर एक बार प्रणत था कि एक बार पंडाल में जाकर लाइब कथा सुनना तो अचा टीवी में वो कथा पंडाल में कितना डिफरेंट आपने देखा लेकिन हमको नहीं मिलती वहां होती नहीं है कि अच्चा केले में कथा ही नहीं होती क्यूं अच्च दा केला स्टोरी मतलब सब्नी कि इसका मतलब दा केला स्टोरी सथ है कुछ इसमें एड़िट है अच्छा दोनों है तो वह आप से यूटूब से बहुत जाद आ है नहीं हो मैया देखो बाला जी ने कैसी करपा कर लिए अरे देखो गुरू जी बस सिर्फ आपके चड़नों में बाला जी के चड़नों में एक नट हम लिख ले वा मैया अभी तो सागर में रुके हो वहां से डेली अबदान कर रहे इतना वो डेली आप आजा नहीं आप आओ जाओ मत हमारे मंत्री जी बहुत अच्छे हैं हम वेवस्था करवाने हैं अजा ले आता है तो ठीक नहीं तो हम यहीं वेवस्था करवा देंगे मां पूछो मां क्या प्रश्ण है हम बिना माइक के भी बूल सकते कोई दिक्कत बिचलित है वो ऐसा आया हम बोल देते हैं पहला प्रश्ण तो बना आपका भक्ती बनी रहें जीवन भर बाला जी से जुड़े रहें ऐसी कामना लेकर आएं दूसरी बेटी का बेटी बिचलित हैं दुवधा में हैं क्योंकि एक बार फैलियर हो चुके हैं एक बार रोक ल स्ट्रेस में हैं उनसे कहना सफल हो जाएंगी आसिरवाद है अच्छा हमें मानता है हाँ बाला जी प्रियोग होता है तोटका तो होता है परुड़ा परिवार आपके पीछे लगा है हमारी पद्धती अंशाल इसी कारण से यह जो है दिकत बनी हैं आप घर पर बागे शुरवाला जी का चित्र रख लो द्वार पर नर्सिंग भगवानी की मूर्ती टांग दो नहीं नहीं मकान की द्वार पर जो मैंडोर होता न वान नर्सिंग भगवानी की मूर्ती टांग दो आप झाल झाल झाल